Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि एडीनियम की सीड को किस तरीके से कलेक्ट करें। आपको एक छोटा सा काम करना है, उसके बाद आप टेंशन फ्री हो जाइए, आप 100% अपने प्लांट से एडीनियम के सारे सीड कलेक्ट कर पाएंगे। ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये एडीनियम के सीड पॉट्स हैं। इन्हें समय रहते ही धागे के मदद से बांध लेना चाहिए कुछ इस तरीके से। ऐसा इसलिए करना चाहिए क्योंकि एडीनियम के सीड ड्राई होने के बाद अपने जगह से उड़ के दूसरे जगह चले जाते हैं और उसके बाद हमारे हाथ में कुछ भी नहीं लगता। इसीलिए हमें अपने प्लांट के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। जब भी आपका सीड का जो पॉट है थोड़ा साइज़ अटेंड कर ले तो फिर इसे धागे की मदद से बांध लें और उसके बाद इसका ड्राई होने का इंतज़ार करें। जब सीड पॉट्स अच्छी तरीके से ड्राई हो जाए तो ही आप इन्हें सीजर्स की मदद से कट करके निकाल लें। तो दोस्तों, आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.